तो हेलो गाइस, एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों मेरा नाम है ARINDAM राउत, आप देख रहे हैं मिस्टर ARINDAM यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज हम PixelLab App को यूज़ करके प्रोफेशनल टाइप का Facebook cover art design करेंगे। इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर आखिरी तक देखना है, वीडियो को मत स्किप करना, वीडियो को पूरा देखते रहिए।
तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आपको लाइक कर देना है और चैनल पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पे नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके आपको ऑल कर देना है।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको PixelLab App को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस वीडियो में मैं जो जो फाइल यूज़ करूँगा उसका सारे डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो सबसे पहले आपको PixelLab App को ओपन करना होगा। तो दोस्तों PixelLab App को ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इमेज साइज पे जाना है और यहाँ पे आपको प्रीसेट में क्लिक कर देना है और Facebook cover art को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको लेयर में जाना है और इस टेक्स्ट लेयर को आपको डिलीट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऊपर में प्लस वाले आइकन पे टैप कर देना है और फ्रॉम गैलरी पे जाके आपको एक टेम्पलेट ऐड कर लेना है। उस टेम्पलेट का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सिंपली इस टेम्पलेट को आपको ऐड कर लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है आपको और यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे जाके आपको रिलेटिव साइज में जाना है और इसको हंड्रेड परसेंट कर देना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद ओके पे क्लिक करिए। फिर से आपको लेयर वाले ऑप्शन पे जाना है और इसको लॉक कर देना है आपको। यहाँ पे आपको अपना इमेज ऐड करना है। तो इमेज ऐड करने के लिए सिंपली ऊपर में प्लस वाला आइकन पे टैप करिए, फ्रॉम गैलरी पे आपको जाना है और आपका पसंदीदा इमेज आपको ऐड कर लेना है। तो मैं सिंपली इस इमेज को ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देता हूँ। ओके पे क्लिक कर देने के बाद फिर से आपको लेयर में जाना है, इस पेन टूल पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और वो ऊपर की तरफ आ जाएगा। और यहाँ पे आपको इस इमेज को एडजस्टमेंट कर देना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद फिर से आपको जाना है लेयर पे और इसको भी लॉक कर देना है आपको। तो फिर से आपको प्लस पे जाना है और एक टेक्स्ट लेयर को आपको ऐड कर लेना है। तो सिंपली टेक्स्ट लेयर पे आपको दो बार टैप कर देना है और इस पर अपना नाम ऐड कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे अपना नाम ऐड करने के बाद यहाँ पे ओके पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ए वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से जाके आपको फॉन्ट पे जाना है। फॉन्ट पे जाने के बाद आपको माई फॉन्ट पे जाना है और आपको इस फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको कलर में जाना है और रेड कलर को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको स्टॉक पे जाना है। स्टॉक पे जाने के बाद इसको एनेबल कर देना है आपको और यहाँ पे आपको वाइट कलर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टॉक को थोड़ा सा ज़्यादा कर देना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको स्पेसिंग में जाना है। स्पेसिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको प्लस वाले आइकन पे टैप कर देना है और स्पेसिंग को आपको थोड़ा सा ज़्यादा कर देना है कुछ इस टाइप से।
तो स्पेसिंग को आपको 28 रख लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है और इसको यहाँ पे आपको ऐड कर देना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद जाना है आपको शैडो में, शैडो को एनेबल करिए और यहाँ पे आपको ब्लर को कम कर देना है और यहाँ पे आपको ओपासिटी को कंट्रोल कर लेना है कुछ इस टाइप से। यहाँ से जाके ओपासिटी को आपको कुछ इस टाइप से कर लेना है। फिर से आपको प्लस वाला आइकन पे टैप कर देना है और फिर से एक टेक्स्ट लेयर आपको ऐड कर लेना है और यहाँ पे अपना हॉबीज़ को लिख लेना है। के बाद इसको ओके पे क्लिक कर देना है आपको। तो सिंपली आपको फॉन्ट पे जाना है और माई फॉन्ट पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद आपको इस फॉन्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको जाना है बैकग्राउंड पे। बैकग्राउंड पे जाने के बाद इसको एनेबल कर दीजिएगा और ब्लैक कलर को आपको सिलेक्ट कर लेना है और इसका साइज को आपको थोड़ा सा छोटा कर देना है इस टाइप से और यहाँ पे आपको नीचे में इसको ऐड कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से प्लस वाला आइकन पे टैप कर देना है और फ्रॉम गैलरी पे आपको जाना है और यहाँ पे एक आपको सोशल मीडिया पीएनजी को ऐड कर लेना है। उसका भी डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद ओके, इसका साइज को आपको थोड़ा सा छोटा कर लेना है और इसको नीचे की तरफ इसको ऐड कर देना है कुछ स्टेप से। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है और इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको स्टॉक में जाना है, स्टॉक को एनेबल कर देना है आपको और यहाँ से आपको ब्लू कलर को सिलेक्ट कर लेना है और स्टॉक को थोड़ा सा ज़्यादा कर देना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको शैडो में जाना है और यहाँ पे आपको एक शैडो दे देना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद आपको यहाँ पे इम्बॉस में जाना है और इसको एनेबल कर देना है आपको और यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से कर देना है और बिलीफ को कम कर देना है। और यहाँ पे आपका प्रोफेशनल टाइप का Facebook कवर पेज डिजाइन हो गया है। तो सिंपली इसको सेव करने के लिए ऊपर के प्लस वाला आइकन पे टैप कर देना है और सेव एज इमेज पे जाना है और यहाँ पे आपको आपको सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इतना ही था वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और ऐसे न्यू न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं और एक न्यू एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।